What you finna do? What you finna do? What you
दोनों तरफ से ऊंची ऊंची बिल्डिंग से निकलकर धीरे से उस रास्ते पर सूरज की रोशनी जमीन के कुछ ही हिस्से पर पड़ रही थी। ट्रैफिक के शोर और कहीं पहुंचने की जल्दी में भागते लोगों की भीड़ वाला ये शहर लंदन की ये सुबह किसी आम सुबह जैसी ही थी। वहां सब अपनी जिंदगियां अपनी दौड़ में इतने मशगूल थे कि आसपास होने वाली वारदातों की खबर किसी के कानों तक नहीं पहुंचती है। तभी ट्रैफिक के उस शोर को चीरती हुई एक पुलिस कार एक बड़ी सी बिल्डिंग के सामने रुकी। उसमें से दो पुलिस ऑफिसर्स निकले और तेज कदमों से वो उस बिल्डिंग के अंदर चले गए। बिल्डिंग के लिफ्ट से बाहर आकर दोनों ऑफिसर्स थर्ड फ्लोर पर आगे बढ़ते हुए हर फ्लैट के दरवाजे के ऊपर लिखे फ्लैट नंबर को गौर से देख रहे थे। तभी कुछ दूरी पर एक 35-40 साल की औरत उन्हें अपने अपार्टमेंट के बाहर खड़ी हुई दिखी। वो कुछ परेशान सी थी। उसके पास आकर एक ऑफिसर ने पूछा, "Hello ma'am, are you the one who filed a complaint about excessive noise?" उस औरत के चेहरे पर हैरानी और डर था। उसने अपना सर हाँ में हिलाते हुए सामने बने फ्लैट नंबर 305 की तरफ इशारा कर दिया। ऑफिसर्स ने उसे thank you कहा और उस फ्लैट की तरफ बढ़ गए। उन्होंने दरवाजा नॉक किया और कहा, "Is anyone here? Please open the door." लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया। उन्होंने थोड़ी देर इंतजार किया और फिर एक ऑफिसर ने लॉक पर फायर किया और एक ही झटके में दरवाजा खुल गया। उन्होंने अंदर आकर देखा तो पाया कि सारा घर बिखरा पड़ा था और जमीन पर खून के धब्बे थे। मौत का सन्नाटा उन बिखरे सामान के साथ ही पूरे घर में बिखरा था। उन दोनों ऑफिसर्स ने एक दूसरे को देखा और फिर अपनी रिवॉल्वर थामे वो घर में धीमे कदमों के साथ आगे बढ़ने लगे। उन्हें अंदेशा था कि शायद कातिल अभी भी घर में ही हो, मगर बेडरूम के बाथरूम में पुलिस ऑफिसर्स को वो मिला जहां से इस कहानी की शुरुआत होती है। बाथटब में एक लड़की थी जिसके खून से टब का पानी लाल हो गया था। पुलिस ऑफिसर ने उसे पानी से निकाला और देखा कि उसके पेट पर चाकू से हमले का एक गहरा घाव था। आंखें बंद किए वो बेजान सी लड़की रुचि टंडन थी।
ऑफिसर्स ने उसकी नब्ज चेक की तो पता चला कि उसकी सांसें अभी भी चल रही थी, मगर धीरे धीरे। उसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल लेकर जाना था। पुलिस ऑफिसर ने तुरंत अपना वॉकी टॉकी उठाया और कहा, We need backup. An Indian girl around 26 is stabbed. Send the team ASAP. Ruchi को एम्बुलेंस में हॉस्पिटल भेज दिया गया और देखते ही देखते उसका पूरा घर पुलिस और फोरेंसिक एक्सपर्ट से भर गया। हर छोटी छोटी चीज की फोटो ली जा रही थी, ब्लड सैंपल्स, फिंगरप्रिंट्स या किसी भी तरह का कोई सबूत। फोरेंसिक की टीम बड़ी ही बारीकी से हर चीज की जांच कर रही थी और तभी उन्हें वो सबूत हाथ लगा जो इस क्राइम की पूरी गुत्थी को सुलझाने के लिए काफी था। बाथरूम फ्लोर पर खून से सना वो चाकू जिससे रुचि पर हमला हुआ था। ये बात थोड़ी अजीब थी कि मर्डर वेपन बिल्कुल सामने था, मगर क्राइम की दुनिया में सिर्फ सबूत की आवाज ही सुनाई देती है। पर अब सवाल ये था कि वो कौन था जिसने रुचि को मारने की कोशिश की थी। कौन हो सकता है जो जबरदस्ती घर में घुसा, इस लड़की को मारा और चला गया। तभी घर के बिखरे पड़े सामान में पुलिस ऑफिसर्स को एक टूटी फोटो फ्रेम मिली जिसमें रुचि के साथ थी उसकी रूममेट Nupur खन्ना। पुलिस को इस केस को सुलझाने की पहली कड़ी मिल गई थी। उन कैमरास के फ्लैशेस से उस लड़की की पलकें तक नहीं झपक रही थी, जैसे उसे इन फैशन शूट्स की आदत थी। हैवी म्यूजिक और स्टूडियो लाइट्स के बीच उस स्टूडियो में लंदन की किसी बड़ी फैशन मैगजीन का फोटो शूट चल रहा था। उनके बीच उसका वो कॉन्फिडेंट फेस और स्टाइलिश पोजेस हर क्लिक के बाद फोटोग्राफर को वाव कहने पर मजबूर कर रहा था। ये थी Nupur खन्ना, एक फैशन मॉडल और एक्ट्रेस, वही लड़की जो रुचि के साथ उस फोटो में थी। इस चमक के बीच उसे जरा भी खबर नहीं थी कि उसकी रूममेट के साथ क्या हुआ था। और तभी अचानक स्टूडियो का दरवाजा खुला। अंधेरे वेयरहाउस में अचानक रोशनी ही रोशनी हो गई और फिर एक लंबी खामोशी छा गई। सामने दो पुलिस ऑफिसर्स खड़े थे। सारे फोटोग्राफर्स और मॉडल्स पलटकर उन ऑफिसर्स की तरफ देखने लगे। वहां का मैनेजर भागता हुआ उन ऑफिसर्स के पास आया और बोला, Is there a problem officer? उनमें से एक ऑफिसर ने मैनेजर के पास आकर धीरे से कुछ पूछा और मैनेजर ने नुपुर की तरफ इशारा कर दिया। नुपुर उन पुलिस ऑफिसर्स को अपनी तरफ आते देख रही थी, मगर उसे जरा भी खबर नहीं थी कि उसके साथ अब क्या होने वाला था। अगले ही पल नुपुर पुलिस की कार में थी। उसके हाथों में हथकड़ियां और चेहरे पर एक समझ में ना आने वाला डर था। उसके साथ काम करने वाले स्टूडियो के बाहर खड़े उसे पुलिस स्टेशन जाते हुए देख रहे थे। उन सभी को भी उड़ती उड़ती खबर मिल चुकी थी कि नुपुर को किसी के मर्डर के लिए अरेस्ट किया जा रहा था। इस बीच नुपुर चीखती रही, Officer, officer, please, please hear me out. There has been some misunderstanding. I have not killed her. मैंने उसे मारा क्या, मारने की कोशिश तक नहीं की। लेकिन कार चला रहा ऑफिसर कुछ भी सुनने के मूड में नहीं था। उसकी निगाहें रोड पर थी और नुपुर की चीखने की आवाज जैसे उसके कानों तक ही नहीं पहुंच रही थी। नुपुर कुछ देर चीखी, चिल्लाई और फिर चुप हो गई। उसकी जिंदगी, उसका मॉडलिंग करियर और उसके सपने उसे अपनी आंखों के सामने बिखरते नजर आ रहे थे। नुपुर अपना सर पकड़ के उस पुलिस इंटरोगेशन रूम के बीचों बीच एक कुर्सी पर बैठी हुई थी। उसकी आंखें नीचे फर्श पर जमी थी, जैसे कोई जवाब वहीं कहीं दफन था। उसके हाथ पांव कांप रहे थे और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। उस रूम में झांकती कांच की दीवार के पीछे से ऑफिसर समीर महाजन नुपुर को गौर से देख रहा था। समीर एक इंडियन ओरिजिन ऑफिसर था जिसे नुपुर को इंटरोगेट करने के ऑर्डर्स मिले थे। समीर यंग भी था और शार्प भी। नुपुर के लिए उससे बच पाना काफी मुश्किल होने वाला था। नुपुर अपनी सारी उम्मीदें हार चुकी थी। चंद घंटों पहले वो उन फोटोग्राफर्स के सामने अपना सबसे बड़ा सपना जी रही थी और अगले ही पल उसके सारे सपने इस इंटरोगेशन रूम की दीवारों से टकराकर टूटने शुरू हो गए थे। तभी उस रूम का दरवाजा खुला और नुपुर की हारी हुई आंखों में उम्मीद की एक चमक आ गई। सामने सूट पहने और हाथ में एक ब्रीफकेस लिए खड़ा था केतन साल्वे, एक हाई प्रोफाइल क्रिमिनल लॉयर जो यूके हाई कोर्ट में लॉ प्रैक्टिस कर रहा था और उसे ही नुपुर का केस लड़ने के लिए असाइन किया गया था। केतन उम्र के उस पड़ाव पर था जहां उसके पास इतना अनुभव था कि वो एक नज़र में सच और झूठ के बीच का अंतर बता सकता था। केतन के पीछे समीर भी उस रूम में आ गया। अब इंटरोगेशन शुरू होने वाला था और कई सारे राज खुलने को तैयार थे। केतन नुपुर के बगल में जाकर बैठ गया और समीर उसके सामने। समीर के लिए ये एक ओपन एंड शट केस था, मगर फॉर्मेलिटी के लिए ही सही उसे नुपुर की कहानी सुननी थी। उसने नुपुर से कहा, तो चलिए बताइए, आपने अपनी रूममेट रुचि टंडन को मारने की कोशिश क्यों की? नुपुर इस सवाल से तंग आ चुकी थी। उसने चीखते हुए कहा, नहीं मारा मैंने उसे, ये सब उस रुचि ने किया है। She is a freaking psycho. जब से मेरी लाइफ में आई है बर्बाद करके रख दिया है उसने मुझे। मरते मरते भी मुझे फंसा कर जाना चाहती है वो। इतना कहकर वो हाफने लगी जैसे ये बात कब से अंदर दबी थी और आज आखिरकार बाहर आ गई थी। समीर के चेहरे पर एक कुटिल हंसी आ गई। उसने कहा, नुपुर जी, मैं जानता हूं आप एक एक्ट्रेस हैं, पर आपकी एक्टिंग यहां नहीं चलेगी। रुचि पर जिस नाइफ से हमला हुआ उस पर आपकी उंगलियों के निशान हैं। रुचि के हाथों में आपके बाल और बॉडी से आपका डीएनए मिला है, और तो और सीसीटीवी फुटेज में आपका घर आने और जाने का टाइमिंग रुचि पर हुए अटैक के बीच का ही है। सो टेक my advice, हम दोनों का टाइम बच जाएगा, अपना क्राइम कन्फेस कर लीजिए। नुपुर ने गुस्से से समीर की तरफ देखा, लेकिन वो कुछ बोलती उसके पहले केतन ने कहा, मेरी क्लाइंट अभी तक सिर्फ एक सस्पेक्ट है, उनके अगेंस्ट कुछ प्रूव नहीं हुआ अब तक। So I would request you to not jump to conclusions. और वैसे भी अपनी क्लाइंट से अकेले में कुछ बात करना चाहता हूं मैं, if you don't have any objections. Sameer वहां से जाने के लिए उठ गया। उसने एक नज़र नुपुर को देखा। उसकी नज़रों में ये साफ साफ दिख रहा था कि वो नुपुर को गुनहगार मान चुका था। समीर के जाते ही केतन ने सबसे पहले नुपुर से पूछा, अगर तुम्हारी roommate Ruchi as you said is a psycho, तो फिर वो तुम्हारे साथ तुम्हारे फ्लैट में क्यों रहती थी? ये सुनकर जैसे नुपुर के सारे घाव हरे हो गए। उसने भरे हुए गले के साथ कहा, मेरी सबसे बड़ी गलती वही थी। मैं तो बस उसे साथ रखकर उसकी हेल्प करना चाह रही थी। मुझे क्या पता था I was letting a devil into my life, into my house.
केस लड़ने और जीतने के लिए केतन को नुपुर की पूरी कहानी जाननी थी। उसने कहा, नुपुर, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें यहां से बाहर निकाल पाऊं तो मुझे सारी बातें शुरू से बताओ, उस दिन से जिस दिन तुम रुचि से पहली बार मिली थी। थोड़ी देर के लिए उस रूम में शांति हो गई। नुपुर ने गहरी सांस लेते हुए अपनी कहानी शुरू की। बात शुरू हुई थी 6 महीने पहले, जब एक सक्सेसफुल फैशन शो की आफ्टर पार्टी के बाद देर रात नुपुर कैब में अपने घर लौट रही थी। हाथ में शैंपेन की बोतल और उसकी आंखों में खुशी थी कि आखिरकार वो अपने सपने को बहुत करीब से देख पा रही थी। तभी कैब ड्राइवर ने बाहर की तरफ इशारा करते हुए नुपुर से पूछा, ma'am, is that you? Nupur ने बाहर की तरफ देखा तो एक बिल बोर्ड पर नुपुर की फोटो थी। वो ज्वेलरी ब्रांड का एडवर्टीजमेंट था। वो बिल बोर्ड देखकर उसकी आंखों में चमक सी आ गई। उसने बड़े ही कॉन्फिडेंटली कहा, यस, that's me. कुछ देर बाद कैब ने नुपुर को उसकी बिल्डिंग के नीचे उतारा और वहां से चली गई। वो झूमते हुए अपने फ्लैट तक पहुंची। वो इतना थक गई थी कि उन्हीं कपड़ों में वो बिस्तर पर लेट गई। उसकी नींद लगने ही वाली थी कि अचानक से एक आवाज सुनाई दी, जैसे कोई उसके घर का दरवाजा खोल रहा था। उसने नींद में ही पूछा, Ritwik, is that you darling? पर बाहर से कोई आवाज नहीं आई। वो देखने के लिए अपने कमरे के बाहर जा रही थी कि उसे घर के दरवाजे पर एक आदमी दिखा। उसके चेहरे पर एक मास्क था और हाथ में रिवॉल्वर। नुपुर अपने रूम के दरवाजे के पीछे छुप गई। एक ही पल में उसका सारा नशा उतर गया। लंदन में इस तरह की चोरी की वारदातें आम थी, पर नुपुर ने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ उसके साथ भी हो सकता है। वो अपनी सांसें थामे दरवाजे के पीछे थी और वो आदमी लिविंग रूम का सारा कीमती सामान अपने बैग में भर रहा था। नुपुर का फोन बिल्कुल उसके सामने बेड पर था, पर वो अपनी जगह पर जम चुकी थी। वो ऐसा कुछ नहीं करना चाहती थी जिससे उसकी जान को खतरा हो। उसने दरवाजे की ओट से झांक कर देखा तो उसे वो आदमी नहीं दिखा। शायद वो दूसरे कोने में था। नुपुर धीरे धीरे अपने फोन की ओर बढ़ी और उसने स्पीड डायल पर रखे ऋत्विक के नंबर पर फोन लगाया और दबी आवाज में कहा, मेरे घर में कोई है, प्लीज हेल्प मी, प्लीज।
Nupur कुछ देर सहमी हुई वहीं खड़ी रही। लिविंग रूम पर हाथ साफ करने के बाद वो आदमी बेडरूम की ओर बढ़ रहा था। नुपुर की सांसें तेज होने लगी थी कि तभी उसे बाहर से पुलिस सायरन की आवाज आई और वो चोर वहां से भाग गया। पुलिस को अपना बयान देने के बाद नुपुर घबराई हुई अपने बेड पर बैठी थी और उसके बिल्कुल पास उसका हाथ पकड़ के बैठा था उसका बेस्ट फ्रेंड और बॉयफ्रेंड ऋत्विक। उसने नुपुर का मूड हल्का करने के लिए कहा, I told you, मेरे साथ रहने लगो, कोई चोर परेशान नहीं करेगा, मेरे अलावा ऑफ कोर्स। नुपुर हल्का सा मुस्कुरा दी पर लेकिन अब भी डर उसकी आंखों से गया नहीं था। अगर ऋत्विक पुलिस को लेकर सही वक्त पर नहीं आता तो कुछ भी हो सकता था। सुबह ने दस्तक दे दी थी। ऋत्विक नुपुर के बेड पर सोया था, मगर नुपुर बैठी हुई थी। वो रात भर सो नहीं पाई थी और तभी उसकी मां का फोन आ गया। नुपुर ने नॉर्मल होकर बात करने की कोशिश की, मगर मां उसकी आवाज में छुपा डर समझ गई। उन्होंने कहा, क्या हुआ है बेटा? तो परेशान लग रही है। नुपुर ने कल रात वाली सारी बात मां को बता दी और आखिर में कहा, बस मां, ये बात आप पापा को मत बता देना, नहीं तो वो मुझे वापस इंडिया ही बुला लेंगे। मगर ये बात सुनकर मां ने चिंता भरी आवाज में कहा, लेकिन बेटा, पापा ठीक ही तो कहते हैं, जो काम तुम वहां करती हो वो यहां आकर भी तो हो सकता है। ऐसे अकेला रहना इतने बड़े शहर में, it's too dangerous बेटा। नुपुर अपनी माँ की चिंता समझ सकती थी और कहीं ना कहीं उस घटना के बाद वो भी थोड़ा डर गई थी, मगर इतने छोटे रीजन की वजह से वो वापस इंडिया नहीं जाना चाहती थी। उसने माँ को समझाते हुए कहा, माँ अब आप शुरू मत हो जाओ प्लीज। आपका कंसर्न यही है ना कि मैं यहाँ अकेली रहती हूँ। अच्छा ठीक है, तो मैं ऋत्विक को बुलाती हूँ कि वो मेरे साथ शिफ्ट हो जाए, ठीक है? माँ ने डांटते हुए कहा, नो, शादी के पहले कोई किसी के साथ नहीं रहेगा, समझी? लंदन में भी हमारे काफी रिलेटिव्स हैं, कहीं किसी को पता चल गया तो गई तुम्हारे पापा की इज्जत। नुपुर ने थोड़ा बिगड़ते हुए कहा, हाँ सारी इज्जत पापा की ही तो है। अच्छा ठीक है, मैं किसी इंडियन लड़की को ढूंढ लूंगी अपने साथ फ्लैट शेयर करने के लिए। अब खुश? नुपुर की मां ने इस बात पर हामी भर दी, मगर नुपुर यह बात जानती थी कि लंदन में इंडियन रूममेट ढूंढना कितना मुश्किल काम था।
उस चोरी वाली रात को बीते 7 दिन हो गए थे और नुपुर उस इंसिडेंट को भूलने में लगी थी कि एक दोपहर उसके फ्लैट की डोरबेल बजी। उसने जाकर दरवाज़ा खोला और देखा सामने एक सहमी हुई सी लड़की खड़ी थी। उसकी आंखों पर चश्मा और कंधे पर एक बड़ा सा हैंडबैग था। उसने आवाज़ में झिझक के साथ कहा, I am Ruchi, Ruchi Tandon. मैंने आपका ऐड देखा था Facebook पर इंडियन रूममेट के लिए। नुपुर को याद आया कि उसने रूममेट के लिए एक ऐड दिया था। उसने रुचि को ऊपर से नीचे देखा। वो एक टिपिकल इंडियन माइग्रेंट की तरह लग रही थी जिस पर अभी तक लंदन का रंग नहीं चढ़ा था। उसके चेहरे पर मासूमियत थी और आंखों में इंटेलिजेंस। नुपुर ने रुचि को अंदर बुलाया और उसके बारे में पूछने लगी। So what do you do Ruchi? Ruchi ने जवाब दिया, I work with security services. इस साल कॉलेज से प्लेसमेंट हुआ है। नुपुर ने अगला सवाल किया, तो अभी तक कहाँ रह रही थी? रुचि ने कहा, एक पीजी में, लेकिन वहाँ सब फॉरेनर्स है। I don't like it there. तुम्हें यकीन नहीं होगा, Hindi बोलने को तरस गई थी मैं। रुचि की बात सुनकर नुपुर को हंसी आ गई। कुछ तो था उसमें जो नुपुर को अच्छा लगा था। रुचि घर देख रही थी और तभी उसकी नज़र किचन में पड़े नमकीन के पैकेट पर गई। उसने मासूमियत के साथ नुपुर से पूछा, मे आई प्लीज? जब से आई हूं तब से ब्रेड और जैम पर ही गुजारा कर रही हूं। नुपुर ने हंसकर हाँ में सर हिलाया। रुचि अलग थी। वो नुपुर को वो वक्त याद दिला रही थी जब वो नई नई लंदन आई थी। नुपुर को रुचि पसंद थी, इसलिए उसने रुचि को रूममेट बनाने का मन बना लिया था। इसी बीच डोरबेल बजी। ऋत्विक आया था। उसने अंदर आकर नुपुर को हग किया और नुपुर ने ऋत्विक और रुचि को इंट्रोड्यूस करते हुए कहा, meet my boyfriend and a star photographer mister Ritwik Sen. और ऋत्विक, ये है मेरी नई रूममेट रुचि टंडन, राइट? रुचि खुश थी और नुपुर सुकून में। रुचि का पीजी में रहने का डर खत्म हो गया और नुपुर की अकेले रहने की चिंता। सब सही हो रहा था। अगले ही दिन रुचि अपना सारा सामान लेकर नुपुर के फ्लैट में शिफ्ट भी हो गई। पर जब सब इतना सही चल रहा हो तो कुछ बिगड़ने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। रुचि को नुपुर के साथ रहते 2 दिन ही हुए थे। वीकेंड था और उस रात ऋत्विक उनके घर ही रुकने वाला था। रुचि को यह देखकर थोड़ा अजीब लगा, पर वो कुछ बोल नहीं पाई। नुपुर अपने रूम में ऋत्विक के साथ थी। वो दोनों एक दूसरे में खोए हुए थे।
आज उन्हें जरा भी जल्दी नहीं थी, जैसे पूरी रात थी उनके पास। रात की खामोशी किसी रोमांटिक म्यूजिक की तरह सुनाई दे रही थी और वो दोनों अपने बीच से कपड़ों की परत को एक एक करके हटा रहे थे कि तभी नुपुर की नज़र दरवाजे की दरार के बीच से आती एक पतली रोशनी पर पड़ी। ये दरवाज़ा खुला कैसे? पहले तो बंद था। वो कुछ कहती, लेकिन ऋत्विक ने दोबारा उसे उस लम्हे में उतार लिया और नुपुर ने भी वापस लौटने में ज़्यादा देर नहीं की। मगर उसकी नज़र एक बार फिर उस दरवाजे पर गई और उसने देखा कि उस रोशनी को रोके हुए एक साया दरवाजे पर खड़ा था। शायद वो उस दरार से उन्हें ही देख रहा था। नुपुर डर गई। उसके मन में सबसे पहले उस चोर का ख्याल आया, कहीं वो चोर दोबारा तो नहीं आ गया। उसने ऋत्विक को खुद से दूर किया, लेकिन तब तक वो साया वहां से हट चुका था। उसने उसी हालत में भागते हुए दरवाजा खोला और बाहर लिविंग रूम में आ गई। वहां कोई नहीं था। ऋत्विक ने हैरानी से पूछा, क्या हुआ? Why did you run like that? Nupur की बेचैनी अभी खत्म भी नहीं हुई थी। वो घर की सारी खिड़कियां और दरवाजे चेक करते हुए बोली, कोई था यहां, हमें उस तरह देख रहा था कोई। उस लम्हे को याद करके इंटरोगेशन रूम में बैठी नुपुर दोबारा घबरा गई। उसके चेहरे पर एक डर उतर आया। केतन ने उसे पानी का ग्लास देते हुए पूछा, तुम्हें कैसे पता कि वो रुचि ही थी जो उस रात तुम्हें इस तरह देख रही थी? तुम्हारी आंखों का धोखा भी हो सकता है। नुपुर ने पानी का ग्लास नीचे रखते हुए एक गंभीर आवाज में कहा, I didn't know. मुझे तब नहीं पता था कि वो रुचि ही थी, मगर जब तक पता चला सिचुएशन बहुत ही ज्यादा बिगड़ चुकी थी। Things had gotten much worse. Ketan ने पूछा, how much worse? Nupur ने कांपती हुई आवाज में कहा, इतना वर्स कि आप कभी सोच भी नहीं सकते। नुपुर की आंखें डर और नफरत से सनी हुई थी। वो जानती थी कि उसे इस मर्डर में रुचि ने ही फंसाया है और उसे इस जाल से बाहर निकलकर रुचि को ठिकाने लगाना था। पर सवाल ये था कि क्या वो इस जाल से कभी बाहर निकल पाएगी?
आगे क्या होगा जानने के लिए tune into the audio film project with director Vikram Bhatt, Monday to Saturday रात 9 बजे। साथ ही से सुनिए Red FM India और सभी लीडिंग पॉडकास्ट ऐप्स पर। Red FM Bajaate Raho.